मुझे लग रहा है मैं तो मेरे बाप दादों से भी पहले की ज़मीन है, तो ये ravidassamaj की ज़मीन है और यहाँ ravidassamaj का मंदिर है। यहाँ
पूरे कागज़ हैं मेरे पास और मैंने समाज के लोगों को, समाज के अध्यक्ष को 6 महीने पहले ये सारे के सारे कागज़ दे दिए थे ताकि आप ये कागज़ चेक करा लो और मुझे अपने कागज़ दे दो तो मैं भी दिखा लूँ।
मेरे हिसाब से हमारी ज़मीन तो इसमें भी निकल रही है जो शमशान घाट बगल में, लेकिन उस समय क्या हुआ, आदरणीय सीताराम गुप्ता जी से थोड़ा सा विवाद हुआ, लेकिन वो सामाजिक कार्य था, इसलिए समाज के लोगों ने वो ज़मीन समाज के नाते शमशान घाट को दे दी थी।
और मैंने 6 महीने में सारे के सारे कागज़ निकलवाए हैं। इसमें कहीं भी उस रकबा और उस आराजी नंबर को, हमारे प्लॉट को इनके उसमें नहीं दर्शाया गया है। मेरे पास पूरे कागज़ हैं।
कागज किसको उपलब्ध कराए थे?
कागज़ मैंने समाज के अध्यक्ष को उपलब्ध कराए थे।
और ये ज़मीन पीछे का रास्ता हमने छोड़ा था कि हमारे उस तरफ से निकलने के लिए, बाहर जाने के लिए निकल, लेकिन वो उस चीज़ का कुछ लोगों ने, चूँकि ये शहर से लगा हुआ क्षेत्र है तो ज़मीन की कीमत तो बढ़ रही है आए दिन, तो लोगों ने कुछ कागज़ फर्जी बना लिए, क्या कर लिया और उस ज़मीन पर अवैध कब्जा करने की कोशिश की जा रही है।
आरोप हम पे लग रहा है, ये आरोप नहीं है। ये एक बात ये है कि हमारे पिताजी ने इनके समाज के किसी व्यक्ति से ऐसी कमिटमेंट कर दी थी, तो अगर ये बात उनने बोल दी है तो हम उनका कमिटमेंट पूरा करने को तैयार हैं। ये समाज में पूरे आग की तरह फैल चुकी है बात कि भाई उन्होंने ऐसा बोला था, लेकिन अगर हमारे पास अब कोई विकल्प नहीं बचता है, क्योंकि समाज के कुछ लोग कहेंगे या कह रहे हैं हमसे कि भाई आप क्यों दे रहे हो, और कुछ कह रहे हैं कि भाई आप क्यों नहीं दे रहे।
पुराने कागजात हैं, सब कुछ है, और पूरा एक बार आए थे ये लोग जो 2009 में जब हम लोगों ने गेट लगाया उस समय, तो हम लोगों ने बताया कि आप यहाँ पे निर्माण की, ये समाज की जगह है, और जब हम लोगों के पास पैसा होगा, समाज के पास पैसा होगा तो हम वहाँ निर्माण का, लेकिन उन लोगों ने नहीं माना उस चीज़ को, और फिर आज भी हो, और उनसे उस समय उनको बता दिया गया था कि आपकी जो रजिस्ट्री है वो फर्जी है।
अब जो पुरानी चीज़ चली आ रही है, जो जो इनने बोला है, वो चीज़ हमें नए पदाधिकारी को तो जानकारी है नहीं है क्या चला रहा है क्या नहीं आ रहा है। अभी हमें 6-7 महीने का वो कारोबार, 6-7 महीने हुए कारोबार, 2 साल का कारोबार है हमारा, तो हमें पीछे का नहीं मालूम क्या है क्या नहीं है, तो हम उसके बारे में कुछ कह नहीं सकते।
पिछले हफ्ते हमारी मीटिंग हुई थी, उसमें इन्होंने दर्शाया था कि भाई ये मेरी ज़मीन है, आप लोग इसे देख लो। तो हम लोगों ने इन्हें 2 लाख का चेक भी दिया था कि भाई ये मैं अपनी स्वेच्छा से दे रहा हूँ।
तैयार है, मेरे पास पूरे कागज़ हैं जो कि मेरे प्लॉट के जो मेरे हक में आते हैं, मेरे पास सारे के सारे कागज़ हैं और मैं उन कागज़ को लेके कहीं भी किसी भी जांच के लिए तैयार हूँ। कोई भी जैसी जांच कराना चाहता है करा ले।
हम तो ये चाहते हैं प्रशासन से, शासन से कि भाई समाज को न्याय मिले और ये ज़मीन है जो समाज को सुपुर्द की जाए, और अब जो कब्जा चल रहा है उस पर रोक लगाई जाए अवैध निर्माण पर।
नमस्ते, मेरा नाम है धर्मेंद्र, आप देख रहे हैं न्यूज़ तंत्र। अभी हम खड़े हैं बड़ा गांव गेट बाहर के पास, डडियापुरा ये क्षेत्र लगता है। और जमीनी विवाद की अगर हम बात करें तो ये दिनचर्या का हिस्सा बन गए हैं। झांसी में आए दिन ये घटनाएं सामने आ रही हैं, शिकायती पत्र जिलाधिकारी के पास जा रहे हैं, कप्तान के पास जा रहे हैं। ऐसा ही एक मामला यहाँ का है, संत रविदास मंदिर है और जो समाज के, अहिरवार समाज के जो लोग हैं, इन लोगों का आरोप है कि जो मंदिर प्रांगण की जो ज़मीन थी वो बाहर कब्जा की, जो उस साइड का आप देख सकते हैं, कैमरामैन से कहेंगे वहाँ से दिखा दें। साथ में आप जी आप दूसरे एंगल में भी आप दूसरे एंगल में भी आप देख रहे होंगे, बगल में एक वीडियो चल रहा होगा जहाँ पिलर खोद दिए गए हैं और वहाँ मकान खड़ा हो रहा है। इनका आरोप है कि वहाँ कब्जा किया जा रहा है, ये मंदिर का ही हिस्सा है। पहले हम इनकी बात रखेंगे और फिर जो वहाँ मकान बनवा रहा है हम उनकी भी बात रखेंगे। क्या है ये पूरा मामला?
ये लगभग विगत कई वर्षों से पुरखे दादा परदादा अहिरवार समाज के लोग की ये ज़मीन है और लगभग मुझे लग रहा है मैं तो मेरे बाप दादाओं से भी पहले की ज़मीन है।
जी।
तो ये ravidassamaj की ज़मीन है और यहाँ ravidassamaj का मंदिर है। यहाँ बरसों से ravidassamaj के कार्यक्रम होते आ रहे हैं, रविदास जयंती का कार्यक्रम, अंबेडकर जयंती का कार्यक्रम, सारे कार्यक्रम होते हैं। चूँकि मंदिर का जो पीछे वाला एरिया है वहाँ गेट लगा है, वहाँ जो ज़मीन है वो पीछे का बैक का गेट है, वहाँ से रास्ता निकलने के लिए है, काफ़ी लंबी जगह है। वहाँ पर कुछ मेरे हिसाब से लगभग वो 2.5 से 3, 2,500 स्क्वायर फीट के ज़मीन, 2000 से 2500 स्क्वायर फीट की ज़मीन है।
एरिया कितना होगा जिसने वो मकान बना?
कुछ लोगों ने 2012 से लेके 2002-4 के बीच में कुछ कागज़ पोर्स कागज़ बना लिए और उसको रजिस्ट्री करा ली और कुछ ऐसा कर लिया और बता रहे हैं कि हमारी ज़मीन है। लेकिन हमारे पास जो कागज़ हैं वो लगभग 1806 से लगभग कागज़ हैं और महारानी के समय से अंग्रेज़ गवर्नमेंट के तक के इसमें हमारी ज़मीन काफ़ी लंबे तक जाती है। और मेरे हिसाब से हमारी ज़मीन तो इसमें भी निकल रही है जो शमशान घाट बगल में। लेकिन उस समय क्या हुआ, आदरणीय सीताराम गुप्ता जी से थोड़ा सा विवाद हुआ, लेकिन वो सामाजिक कार्य था, इसलिए समाज के लोगों ने वो ज़मीन समाज के नाते शमशान घाट को दे दी थी। और ये ज़मीन पीछे का रास्ता हमने छोड़ा था कि हमारे उस तरफ से निकलने के लिए, बाहर जाने के लिए निकल। लेकिन वो उस चीज़ का कुछ लोगों ने, चूँकि ये शहर से लगा हुआ क्षेत्र है तो ज़मीन की कीमत तो बढ़ रही है आए दिन, तो लोगों ने कुछ कागज़ फर्जी बना लिए, क्या कर लिया और उस ज़मीन पर अवैध कब्जा करने की कोशिश की जा रही है।
तो आपके पास पुराने कागजात मौजूद हैं?
ये पुराने कागजात हैं, सब कुछ है और पूरा एक बार आए थे ये लोग जो 2009 में जब हम लोगों ने गेट लगाया उस समय तो हम लोगों ने बताया कि आप यहाँ पे निर्माण की, ये समाज की जगह है और जब हम लोगों के पास पैसा होगा, समाज के पास पैसा होगा तो हम वहाँ निर्माण का, लेकिन उन लोगों ने नहीं माना उस चीज़ को और फिर आज भी हो। और उनसे उस समय उनको बता दिया गया था कि आपकी जो रजिस्ट्री है वो फर्जी है, क्योंकि आपने 2004 में रजिस्ट्री कराई है, जबकि ये ज़मीन हमारी 1806 से लगभग सब उस समय से चली आ रही। तो लेकिन अब जो भी मामला है वो समाज के लोग बैठेंगे सब लोग, और हम तो ये चाहते हैं प्रशासन से, शासन से कि भाई समाज को न्याय मिले और ये ज़मीन है जो समाज को सुपुर्द की जाए और अब जो कब्जा चल रहा है उस पर रोक लगाई जाए अवैध निर्माण। बस ये मेरी मांग।
आपने पहले पक्ष को सुन लिया है, इन्होंने अपनी बात रखी कि इनकी ज़मीन पे कब्जा किया जा रहा है, मतलब इनकी मतलब मंदिर प्रांगण की जो है। दूसरा पक्ष भी हमारे साथ अभी यहीं मौजूद थे, कहाँ हैं भैया? आप अपनी बात रख लें कि आप ही के निर्माण करवा रहे हैं।
जी, तो आपके पास कागजात मौजूद हैं?
जी हाँ, पूरे कागज़ हैं मेरे पास और मैंने समाज के लोगों को, समाज के अध्यक्ष को 6 महीने पहले ये सारे के सारे कागज़ दे दिए थे ताकि आप ये कागज़ चेक करा लो और मुझे अपने कागज़ दे दो तो मैं भी दिखा लूँ। मैं एडवोकेट हूँ और मैंने 6 महीने में सारे के सारे कागज़ निकलवाए हैं। इसमें कहीं भी उस रकबा और उस आराजी नंबर को, हमारे प्लॉट को इनके उसमें नहीं दर्शाया गया है। मेरे पास पूरे कागज़ हैं।
तो आपने कागज किसको उपलब्ध कराए थे?
कागज़ मैंने समाज के अध्यक्ष को उपलब्ध कराए थे।
आपको?
हम उपाध्यक्ष हैं, अध्यक्ष अभी थोड़ा क्या काम से गए कचहरी।
हाँ, तो आपको जानकारी है जो कह रहे हैं भाई साहब के हमने कागज उपलब्ध कराए थे, इसकी जानकारी है आपको?
अभी अगले मंगल को मीटिंग हुई थी, उसमें ये चीज़ हुई थी कि जैसे कि मीटिंग हुई है, मीटिंग में क्या है क्या नहीं है।
जी।
अब जो पुरानी चीज़ चली आ रही है, जो इनने बोला है वो चीज़ हमारे नए पदाधिकारी को तो जानकारी है नहीं है क्या चला रहा है क्या नहीं आ रहा है। अभी हमें 6-7 महीने का वो कारोबार, 6-7 महीने हुए कारोबार, 2 साल का कारोबार है हमारा, तो हमें पीछे का नहीं मालूम क्या है क्या नहीं है, तो हम उसके बारे में कुछ कह नहीं सकते। जब हमें जानकारी नहीं है तो हम कुछ कह नहीं सकते।
तो जो इससे पहले जो कार्यकारिणी थी उन लोगों को उपलब्ध कराए थे,
उन लोगों को नहीं कारण नहीं अभी।
नई वाली को उपलब्ध कराए थे भाई साहब ने कागज के पुरानी वाली?
हाँ अगले हफ्ते
अगले हफ्ते। भाई साहब 6 महीने पहले की बोल रहे हैं ना,
नहीं, अगले हफ्ते यही है।
नहीं, हमारे पास 6 महीने पहले कोई कागज़ नहीं आया, हमारे अध्यक्ष जी के पास आए, उसकी हमें कोई जानकारी नहीं है, ठीक है।
अगले हफ्ते कराए थे।
अगले हफ्ते हम लोगों की मीटिंग हुई थी समाज की, क्या है कि एक किराएदार और है यहाँ पे, तो वो भी जगह खाली नहीं कर रहा और जाति सूचक शब्द दे के वो कह जाओ तुम्हें जो दिखाई दे कर लो, तुम्हें बाप की नहीं है, हमारे बाप की है। वो उसका नाम महेश झा है, ठीक है। वो मैटर ख़त्म, ठीक है। अब इनका मैटर है, इनका मैटर ये है कि पीछे ये अपना कार्य कर रहे हैं। पिछले हफ्ते हमारी मीटिंग हुई थी, उसमें इन्होंने दर्शाया था कि भाई ये मेरी ज़मीन है, आप लोग इसे देख लो। तो हम लोगों ने इन्हें 2 लाख का चेक भी दिया था कि भाई ये हमें अपनी स्वेच्छा से दे रहा हूँ। हम लोगों ने मना कर दिया कि नहीं, हम लोग वो ये इसलिए दे रहे थे कि मैं अपनी स्वेच्छा से दे रहा हूँ, इनकी ज़मीन है, फिर भी हमें 2 लाख रुपए देना मंदिर के लिए दे रहे थे, भाई हमें नहीं लेना किसी का, ठीक है।
2 लाख किस लिए दिए थे?
अगर हम इनसे ले लेंगे तो इनकी ज़मीन है, तो ये क्यों दे रहे हैं हमें पैसे, पहली बात।
देखो ये गंभीर आरोप लग रहा है आप पे, और आपने 2 लाख रुपए दिए।
ये आरोप हम पे लग रहा है, ये आरोप नहीं है।
जी
ये एक बात ये है कि हमारे पिताजी ने इनके समाज के किसी व्यक्ति से ऐसी कमिटमेंट कर दी थी, तो अगर ये बात उनने बोल दी है तो हम उनका कमिटमेंट पूरा करने को तैयार हैं। ये समाज में पूरी आग की तरह फैल चुकी है बात कि भाई उन्होंने ऐसा बोला था, लेकिन अगर हमारे पास अब कोई विकल्प नहीं बचता है, क्योंकि समाज के कुछ लोग कहेंगे या कह रहे हैं हमसे कि भाई आप क्यों दे रहे हो, और कुछ कह रहे हैं कि भाई आप क्यों नहीं दे रहे। हमारे पास इसलिए कोई विकल्प नहीं बचता है, इस वजह से हमने कहा कि नहीं, मैंने कोई पैसा नहीं दिया अभी को किसी को, सिर्फ बोला है ऐसा।
तो आपने दे दिए कि फिर वो रिटर्न हो गए थे? बोला था उस समय।
जी, ऐसा कुछ नहीं है, अभी किसी को कोई पैसा नहीं दिया है मैंने।
जो भी जांच बैठती है उसके लिए आप तैयार हैं?
बिल्कुल तैयार है, मेरे पास पूरे कागज़ हैं जो कि मेरे प्लॉट के जो मेरे हक में आते हैं, मेरे पास सारे के सारे कागज़ हैं और मैं उन कागज़ को लेके कहीं भी किसी भी जांच के लिए तैयार हूँ। कोई भी जैसी जांच कराना चाहता है करा ले।
पूरे विवाद का सार यही निकलता है कि दोनों पक्ष तैयार हैं, यथावत स्थिति में जो भी जांच बैठती है उसका दोनों समर्थन करते हैं। ये अपने कागज़ उपलब्ध कराएंगे, समाज अपने कागज़ उपलब्ध कराएगा और जो भी इस पे प्रशासन शासन का जो भी निर्णय होगा उस पर वो अमल में लाया जाए। और फिलहाल इस चर्चा को हम यहीं रोकना चाहते हैं क्योंकि ये चर्चा अभी के लिए काफ़ी है। मेरा नाम है धर्मेंद्र, कैमरे के पीछे गौरव। धन्यवाद।
The news tantra Bundelkhand का उभरता हुआ एक ऐसा चैनल है जो बेबाक और निष्पक्ष तरीके से जनता की समस्याओं को उठाता है। आप अपनी समस्याओं को दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर भेज सकते हैं। साथ ही आप अपने किसी स्टार्टअप या अपने बिजनेस का प्रमोशन हमारे चैनल के जरिए करा सकते हैं। खबरों को देखने के लिए फेसबुक या यूट्यूब पर the news tantra type करके सर्च करें और खबरों से जुड़ जाएं। वीडियो पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।